कहानी की शुरुवात होती है और हमें एक वोई सुनने को मिलती है और हमें बताया जाता है कि अगर आप किसी वोर को खत्म नहीं कर पाते तो आपको सिर्फ एक नए इंसान की जरूरत होती है और वो नए इंसान है ग्लेन और हमें यहाँ पर Glenn के बारे में पता लगता है और Glenn Cambridge University से graduate है और उसके लिए अनुशाषन बहुत ही माईने रखता है और वो सारी चीजे time table पर करता है और अभी Glenn को अफगानिस्तान में भेजा गया है और उसके आने से सारे लोग बहुत ही जादा खूश है और सबको उमीद है Glenn वाँ पर बहुत ही बदलाव लाएगा और Glenn जिस भी तेश में गया है उसने हर जगा पर लोगों को प्रभावित किया है और इसलिए सबको यही उमीद है कि Glenn अफगानिस्तान में कुछ ऐसा ही करेगा वो यहां के यूद को हमेशा के लिए खत्म कर देगा और Glenn भी बहुत ज़्यादा जोश में है कि वो अफगानिस्तान में भी जरूर बदलाव लाएगा इसलिए वो अफगानिस्तान पहुँचकर अपने काम में लग जाता है वो अपने सारे के साथियों से बात करता है ताकि उसे उनका साथ मिल सके और सारे लोग उसके वीजन को समस सके और इसलिए वो अपना ज़्यादा समय अपने ट्रूप्स के साथ बिताता है और Glenn के साथ यहां पर एक और जनरल होता है जिसका नाम है Greg और ग्रेग भी Cambridge University से graduate है और यहां पर अब हम धीरे धीरे ग्लेन के टीम को देखते हैं ग्लेन के टीम में IT सपोर्ट के लिए एक officer है जिसका नाम है इंडी और इनके साथ एक नेवी सिल भी होता है जिसका नाम है Pete और इन सब के साथ साथ इसके ग्रूप में और भी सारे लोग ह होते हैं जो ग्लेन को बहुत ही जाता पसंद करते हैं और वो उसके लिए जान भी देने को तैयार है और ग्लेन ऐसी अफगानिस्तान में अपने प्लैन को आगे बढ़ाता जाता है और इसी सिलसले में एक दिन वह पहुंचता है President Office और वहां पर कहता है कि उसे Obama से मिलना है यहां के लोगों से मना कर देते हैं और वो कहते हैं कि इतनी जल्दी तुम Obama से नहीं मिल पाओगे और हमने यहां पर तुम्हें इसलिए बुलाया है ताकि तुम यहां के य carbohydrates को खत्म कर सको लेकिन तुम्हें और सिपाही नहीं मिलेगे और कभी नए सिपाहियों के आगे में से मिलेगा जिसका नाम है कारजाई और इसलिए वो अगले दिन पहुंचता है कारजाई की ओफिस और उसे सारे लोग समझाते हैं कि तुम्हें कारजाई के सामने बहुत ही आराम से पेशाना होगा और ग्लेन भी इस बात को अपने दिमाग में रखता है और जैसे वो जैसे ही गलेन को देखता है और वो कहता है कि तुम यहां के नए जनरल हो लेकिन तुम बिल्कुल ही पुराने जनरल के तरह चलते हो पर तुम्हें देखकर ऐसा लगता है कि तुम्हें यहां पर कुछ नया करोगे चोकि पुराने जनरल ने नहीं किया तब गलेन यहां पर क जो अमेरीकी सेना से नफरत करते हैं और यहाँ परभात नहीं बनती, इसलिए यहाँ से निकल जाता है, वो जाकर मिलता है यहाँ के करनल से, और उन्हें वो अपनी पूरी प्लानिंग बताता है, और इस प्लेन का शाूर Kap्लान के पनाम है Counter- Emergency, प्लेन के त past ऑट वो अफगा अफगानिस्तान के सिविलियंस का इने सपोर्ट मिलें। में लग जाता है और वो हर रोच प्लैनिंग करता है लेकिन धीरे धीरे ग्लेन को एहसास होता है कि उसे अपने प्लैन में कुछ बदलाओ करना पड़ेगा और इसके बाकी साथी भी यही कहते हैं और इसलिए ग्लेन अपने साथियों को बदलता है जो बहुत दिनों से यहां रहा जिन के वज़ा से गड़बल हो सकती है और इसलिए एक बार फिर बात करता है और वो कहते हैं अजया हौआ और वह बना रहा हो दोक्सा करने वाला इसलिए और कोई भी धिर नहीं ले Samtay क्योंकि अगर हमने कुछ और ट्रूप्स यहां पर भेजा तो यहां पर अफरा तफरी मच सकती है इसलिए हम ट्रूप्स को नहीं भेजेंगे तब ही गलेन को पता चलता है कि यहां पर बहुत सारे मरीन ओफिसर्स आये हैं जो अभी अभी इटली से आ रहे हैं तब गलेन जाकर उनसे मिलता है और गलेन देखता है कि यह सारे लोग अभी बहुत ज्यादा ठके हुए हैं गलेन को पता है कि अमेरीकी सेना और ट्रूप्स को नहीं भेजेगी लेकिन वो चाहे तो उसके साथ मरीन ओफिसर्स रह सकते हैं इसलिए वो सबसे बाते करने लगता है और तब उसे धीरे धीरे इन ओफिसर्स के बारे में पता चलने लगता है कि वो सारे मरीन ओफिसर्स मासिक दोर पर बहुत ही ज्यादा परिशान है क्योंकि यूद धीरे धीरे इन्हें खोखला बना रहा है इसलिए जब ग्लेन उन्हें अपनी पूरी प्लैनिंग बताता है तो ये लोग एक के बाद एक सवाल पुछने लगते हैं और उन्हें लगता है कि ग्लेन का प्लैन खराब हो सकता है और लोगों की जान भी जा सकती है क्योंकि अब इन से पाईओं को सिर्फ मौत ही मौत नजर आ रही है तो अब ग्लेन यहां पर इन सभी को समझने की कुशिश करता है और समय ऐसे ही बितने लगता है और देखते ही देखते ही यहां के इलेक्शन खत्म हो जाते हैं फिर इनके टीम में एक नए महमान आता है जिसका नाम है कैप्टन बाती और वो एक अफगानी है और एक अफगानी आदमी को टीम में देखकर ग्लेन बहुत ज़्यादा खुश होता है क्योंकि उसे लगता है कि वो लोगों के और करीब जा सकेगा इसलिए वो बाती को अपनी पूरी प्लैनिंग बताता है पर इस प्लैनिंग को सुनने के बाद बाती भी पूरा कन्फ्यूज नजर आता है तभी वहाँ पर एक आदमी आकर बताता है कि हमारी पूरी की पूरी प्लैनिंग लिग हो चुकी है और ये बात American News Paper में आ चुकी है जैसे ग्लेन इस बात को सुनता है वो बहुत ही परिशान हो जाता है फिर थोड़ा सोचने के बाद वो कहता है कि हमें एक मीटिंग करनी पड़ेगी और हमें मीडिया वालों से मिलना पड़ेगा फिर तभी मैं उन सारी चीजों को explain कर पाऊंगा इसलिए ग्लेन एक बहुत बड़ा interview देता है और ये interview होता है एक घंटे का और जब ग्लेन से सवाल जब आप पूछे जा रहे होते हैं तभी ग्लेन का एक आदमी जाकर reporter से बात करता है और वह कहता है कि हम चाहते कि आप president के बार में जाकर ग्लेन से पूछे और वह interviewer ऐसा ही करती है और वह ग्लेन से पूछती है कि आपकी president से कितनी बार बात हो चुकी है तब ग्लेन कहता है कि सिर्फ एक बार और यहां से ग्लेन president को रोष्ट करने लगता है और सिर्फ और सिर्फ उसके बुराईयां करता है क्योंकि ग्लेन को लगता है कि अगर प्रेसिडेंट चाहते तो उसके लिए बहुत ज्यादा मदद भेजी होती फिर शायद ये लोग जल्दी से इसी हुद को खतम कर देते लेकिन ये सब कुछ प्रेसिडेंट की वज़ा से हो रहा है इसलिए ग्लेन ये सारी बाते कहता है और तभी ये सब बाते पहुंचाती है अमेरिका तभी ग्लेन के पास वाइड हाउस से कॉल आता है और वे लोग ग्लेन को डाटने लगते हैं कि आखिरकार ग्लेन ने ऐसा क्यों किया तब ग्लेन यहाँ पर नाटक करने लगता है और वो ऐसा प्रेटेंड करता है कि जैसे उसे कुछ सुना ही नहीं दे रहा हो और यहाँ पर नेटवर्क का इशू हो और यही बहाने बनाकर ग्लेन फोन को काट देता है लेकिन ग्लेन बहुत ही ज़्यादा खुश होता है क्योंकि जो चीज हुआ चाहता था वो हुच चुकी है और प्रेसिडेन्ट इस चीज को और भी ज़्यादा गहराई से सूचेंगे और तबी हम ओबामा का इंटर्वियू देखते हैं और ओबामा सभी को बता रहे होते हैं कि हम अफगानिस्तान में इस वर को खत्म करना चाहते हैं और वो यहाँ पर ग्लेन के स्ट्रेटेजी के बारे में भी बात करते हैं और वो कहते हैं कि हम जल्दी अफगानिस्तान में 30,000 ट्रूप्स भेजने वाले हैं और वो भी ग्लेन की मदद के लिए और फिर हम तेर साथ के बाद इन सभी ट्रूप्स को वापस बुला लेंगे हमेशा के लिए लेकिन ग्लेन जैसे इस बात को सुनता है वो बहुत ही भड़क जाता है और उसे लगता है कि प्रिसिडेन इन सभी चीजों को खत्म करना चाते हैं और वो इन सब को वापस बुला लेंगे इसलिए ग्लेन अभी तक जितने भी चीजे की हैं वो सारी चीजे खत्म हो जाएंगी और उसके साथ साथ ग्लेन यह भी कहता है कि उन सभी को यूरोप जाना है और सब लोग अपनी अपनी पैकिंग कर लो क्योंकि वे जल्दी पैरिस के लिए निकलने वाले हैं फिर ये सारे लोग पैकिंग करने लगते हैं तब ही एक आदमी आकर ग्लेन को बताता है कि आपके वाइफ यहां पर आई हुई है इसलिए ग्लेन अपनी वाइफ से मिलने जाता है और वो देखता है कि उसके वाइफ बहुत ही परिशान है पर वो ग्लेन के लिए बहुत ही खुश है क्योंकि ग्लेन बहुत ही अच्छा काम कर रहा है और वो ग्लेन से यह भी कहती है कि वो और में हमेशा ही बीजी रहता है जिसके चलते उसके पास उसके परिवार के लिए बिल्कुल भी वक्त नहीं है इसलिए उसके वाइफ चाती है कि ग्लेन कुछ समय अपने परिवार के लिए भी निकाले फिर ग्लेन कहता है कि वो जरूर वक्त निकालेगा फिर ग्लेन अपनी पतनी से मिलने के बाद वो अपनी सारे साथियों के साथ पैरिस के लिए निकल पड़ता है क्योंकि पैरिस में इन लोगों के मुलकात होने वाली है ओबामा से इसलिए गलेन ओबामा से बात करने के तैयारी करने लगता है तब ही प्रेसिडेंट का एक आदमी आता है गलेन के पास और वो उसे एरिटेट करने लगता है और वो कहता है कि तुम बिलकुल भी वार खत्म नहीं करना चाहते और तुमने जो सारी गल्तिया की है तुम उन गल्तियों को ढगना चाहते हो फिर गलेन इन सारी बातों को सुनने के बाद बहुत ही गुसा हो जाता है पर जल्दी ये लोग पैरिस पहुँच जाते हैं फिर उन्हें पता लगता है कि यहाँ पर प्रेसिडेंट आने वाले हैं और ये सारे लोग उनके स्वागत में ख़ड़े हो जाते हैं तब ही अबामा आते हैं गलेन के पास और वो ग्लेन से कहते हैं कि मेरे पास ज़्यादा वक्त नहीं है इसलिए मैं तुम से फिर कभी मिलूँगा और इतना कहने के बाद वो उसके साथ फोटो खिचवाते हैं और यहां से चले जाते हैं और इस चीज़ को दिखने के बाद ग्लेन बहुत है गुस्सा होता है क्योंकि उसका पैरी साना बिकार हो गया पर रात को जब ग्लेन एक होटल में जाता है तब उसके मुलाकात होती है एक सुन नाम के आदमी से जो कि एक पत्रकार है और वो अगेंस्ट पार्टी के लिया काम करता है और इसी सिलसले में वो बात करना चाहता है ग्लेन से और ग्लेन कहता है कि मैं तुम्हें इंटर्वियो दूँगा और तुम्हें जो भी कुछ पुछना है वो सारी चीज़े बताऊंगा लेकिन मुझे फ्रंट पेज पे आना है पर सोन कहता है कि आप फ्रंट पेज पे नहीं आ सकते क्योंकि फ्रंट पेज पे लेडी कागा आ रही है तब ग्लेन कहता है कि हम तोनों को एक साथ ले आओ और हम तोनों को यी फ्रंट पेज पे रखो नभी सोन हसने लगता है और कहता है कि आप शायद मजा कर रहे हैं लेकिन ग्लेन कहता है कि नहीं मैं बिल्कुछ सिरियास हूँ और इतना कहने के बाद वो अंदर चला जाता है और ये सारे लोग सीट पर बैठ कर डिनर करने लगते हैं लेकिन यहाँ पर कुछ ऑफिसर्स बाती को नहीं बैठने देते क्योंकि वो एक अफगानी है पर इस चीश को देखने के बाद ग्लेन बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाता है पर उसके गुस्से को देखने के बाद बाती को उन्हें सीट पर बैठाना पड़ता है और इतना कहने के बाद वो इमोशनल होने लगता है लेकिन उसके पत्ने उसे संभालती है और वह कहती है कि तुम बहुत अच्छा काम कर रहे हो और तुम्हें यही काम करना पसंद है और फिर एक समय ऐसा आएगा कि तुम हमारे साथ भी होगे लेकिन जो तुम अभी कर रहे हो पहले उसे खतम करो और यह सारी बात एक ग्लेन को बहुत अच्छी लगती है और इसलिए यह दोनों चले जाते हैं बार में और ग्लेन देखता है कि उसके सारे टुपस यहाँ पर इंजोई कर रहे हैं और उन्हें किसी भी बात की कोई भी फिकर नहीं है लेकिन अगली सुबह इन्हें एक कन्फरेंस के लिए निकलना है लेकिन सुबह सुबह इनको पता चलता है कि इनकी फ्लाइट कैंसिल हो चुकी है और इसलिए इन्हें बस से जाना पड़ेगा और इसलिए यह सारी सिपाई यहां से बसे जाने लगते हैं और जल्दी पहुँचते हैं कनफरेंस हॉल में जहां पर गलिन अपने सारे प्लैंस लोगों को बताता है और वो कहता है कि किसी को मारना किसी भी यूद का अंत नहीं है वो कहता है कि अगर हमारे पास 10 दुश्मन हैं और हम उन में से 2 को मार देते हैं और इसका ये मतलब नहीं कि हमारे पास सिर्फ 8 दुश्मन बचे हैं बलकि अब हमारे पास 18 दुश्मन हो गये हैं क्योंकि जिन दो लोगों को हमने मारा है उनके परिवार वाले और उनके चाहने वाले वो भी हमारे दुश्मन बन जाएंगे और जल्दी वो भी बंदू के उठा लेंगे और इस चीज को सुनने के बाद मीडिया वाले और भी सवाल पुछने लगते हैं लेकिन गलेन आसानी से सारे सवालों की जवाब देता है और वो बताता है कि वो किसी भी हाल में इस यूद को खदम करना चाहता है और वो नहीं चाहता कि अब कोई भी वार हो लेकिन यहीं पे एक जर्मन महिला होती है जो Glenn को बताती है कि आपकी ये कोशिश और भी बहुत सारे लोगों की जान लेगी क्योंकि किसी भी war को नहीं रोका जा सकता क्योंकि लोगों के अंदर डर बैठा हुआ है और इस इस्तिती में और भी चीजे खराब हो सकती है और ये बात भी Glenn को परिशान करने लगती है और Glenn वहाँ से निकल जाता है अब Glenn जान चुका है कि इन चीजों को कोई मतलब नहीं है और ज्यादा टूप्स होने से भी अब कुछ नहीं होने वाला और इसके चलते और भी चीजे खराब होंगी और धीरे धीरे करके सारे टूप्स अफगानिस्तान पहुंचाते है और सब प्लैनिंग करने लगते हैं कि वह Glenn के उपरेशन को कैसे आगे बढ़ाएंगे लेकिन Glenn अब बहुत ही जादा परेशान है और वह जल्दी ही सिविलियंस के पास जाना चाहता है और इसलिए वह पर्मिशन लेने के लिए जाता है करजाई के पास पर वह देखता है कि करजाई की तबियत बहुत ही जादा खराब है लेकिन वह अपनी बातों से करजाई को मना लेता है और करजाई उसके ओपरेशन के लिए मान जाता है क्योंकि करजाई को पता है कि गलेन अच्छा काम करना चाहता है और वो अफगानिस्तान के लोगों की मदद करना चाहता है और अब गलेन भी यहां से निकल जाता है फिर वो प्रेसिडेंट के एक आदमी से मिलता है जो उसे गुडला कहता है और उस बात को सुनने के बाद ग्लेन गुच्सा हो जाता है क्योंकि वो जानता है कि इन लोगोंने कोई भी effort नहीं दिखाई है और जो भी कुछ हो रहा है सब कुछ गलत हो रहा है और इसले के लिए नहीं महाँ से गुच्सा होकर चला जाता है और दूसरे तरफ सारे तिसके soldiers तयार हो रहे होते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि ये mission अब बहुत ही अलग होने वाला है क्योंकि इन्हें बिल्कुल भी गोली नहीं चलानी क्योंकि ये गोली नहीं चलाना चाहते ये अमल लाना चाहते हैं लेकिन इनके जो दूश्मन है इनके इरादों को नहीं समझ पाएंगे और वों कहीं शाय दिन पर हमला करते हैं फिर ये सारे लोग इशो से पराथना करने लगते हैं और एक के बाद एक टुक्ड़ी भी निकलने लगती है और जल्दे ही रात हो जाती है और सारे की सारे सिपाही आगे बढ़ने लगते हैं लेकिन इधर क्लेन पी बहुत ज़्यादा परिशान है तब उसे साथ ही उसे संभालने की कोशिश करने लगते हैं और देखते ही देखते सुबह हो जाती है और सारे की सारे सिपाही आगे बढ़ने होते हैं लेकिन जैसे ही वोग एक गाउं में दाखिल होते हैं उन्पर अंतादुन खुलिया चलने लगती है उसलिए वे लोग अपनी बंदुकों को रोख लेते हैं और धिरे यागे बढ़ने लगते हैं और दूश्मन को ढूनने लगते और कुछ सोलजस नीचे रह जाते हैं और कुछ सोलजस चले जाते हैं छट पे जहां पर वे दुश्मन उपर नज़र रखने लगते हैं तब उन्हें छट पर बहुत सारे लोग नज़र आते हैं लेकिन इन सभी लोगों का मानना है कि ये लोग दुश्मन नहीं हैं लेकिन इन पिर से उधर से गोलिया चलने लगती हैं, जिससे इनका एक और साथ ही मारा जाता है, और इसके चलते कुल आग बबूला हो जाता है, और वो नीचे उतर जाता है, और वो उस तरब जाने लगता है, जहां से ये लोग गोलिया चला रहे हैं, और धीरे धीरे कुल अंदर जाने लगता है अंदर घुसने के बाद जितने भी लोगों के हाथों में बंदूके होती हैं वो उन सभी को मार गिराता है और वो उन सभी को मारने के बाद जैसे ही घर के अंदर जाता है वो अपनी सामने एक मासूम आदमी को पाता है जिसने अपने एक बेटे को गले लगा रखा ह और उसके दूसरे बच्चे को गोली लग गई है और उसका शौव सामने ही पड़ा है और इस चीज़ को देखने के बाद गोल भी टूच जाता है कि वो उस बच्चे को नहीं बचा सका और इसलिए वो उस आदमी से बात करने लगता है कि वो कैसे उसके मदद कर सकता है लेकिन वो आदमी बताता है कि वो अकेला है और वो लोग उसे पकड़ कर लाये थे और जल्दी ही ये बात गलेन को पता लग जाती है इसलिए गलेन भी यहाँ पर पहुंचता है और वो उस आदमी से माफिय मांगता है और वो कहता है कि हम लोग यहाँ पर आपकी मदद करने के लिए आये हैं तब वो आदमी बताता है कि उसके पस घर भी नहीं है तब यह लोग वादा करते हैं कि यह लोग उसे पैसे भी देंगे लेकिन धिरे धिरे यहाँ पर गाउं के लोग इकठा हो जाते हैं और गलेन उन सबी से बाते करने लगता है और वो कहता है कि हम यहाँ पर आपकी मदद करने के लिए आये हैं हम आपके लिए सडके बनवाएंगे, नई स्कूले बनवाएंगे और साथी नए हास्पिरल भी बनवाएंगे और उसके साथ ही जितने भी दुश्मन आपको परिशान कर रहे हैं हम उनसे भी आपको बचाएंगे और तालिबानी सिर्फ आपकी मदद का दिखावा कर रहे हैं और वो लोग कभी भी आपकी मदद नहीं करेंगे तब इन सारी बातों को सुनने के बाद एक आदम उनका शुक्रिया आदा करता है और वो कहता है कि आप सच में मदद करना चाहते हैं और वो चीजे हमें नजर आ रही है लेकिन आप शायद हमारी स्थिती को नहीं जानते आप जितना मदद करने की कोशिश करेंगे उतने ही ज्यादा हलात हमारे लिए खराब होंगी इसलिए अगर आप सच में हमारी मदद करना चाहते हैं तो आप लोग यहां से चले जाएए लेकिन क्लेन इन्हें एक बार फिर से समझाने की कोशिश करता है लेकिन धीरे धीरे गलेन भी इस बात को समझ जाता है कि वो जब तक यहां पर रहेगा तब तक यहां के लोग मरते जाएंगे और इसलिए गलेन यहां से चला जाता है और वो हेलिकप्टर में बैठा बैठा बहुत ही निराश होता है क्योंकि उसकी मेहनत का कोई भी फल नजर नहीं आ रहा था इसलिए गलेन अब वापस चला जाता है और वो किताब पढ़ता है फिर सो जाता है तब ही सुबह सुबह उसके साथी बताते हैं कि उस रिपोर्टर का आर्टिकल आ चुगा है और वो आर्टिकल बिल्कुल भी अच्छा नहीं है और उसने लिखा कि सिर्फ हम लोग सराब पीते रहते हैं और साथी अयाशी करते हैं इसलिए सब लोग हम पे थुथु कर रहे हैं और इस बास से सारे के सारी सुल्जस परिशान होने लगते हैं और वे आपस में लड़ने भी लगते हैं तब ग्लेन उन्हें रोकने और समझाने की कुशिश करता है तब ही प्रेसिडेंट का कॉल आता है ग्लेन के लिए और उसे पता लगता है कि अब प्रेसिडेंट उससे मिलना चाहते हैं इसलिए अब Glenn को America आजाना पड़ेगा और यहाँ पर Glenn अपनी सारे साथियों को बाय कहता है और वो America के लिए निकल जाता है पर यहाँ पर सारे लोग बहुत ही ज्यादा दुखी है क्योंकि उन्हें पता है कि अब Glenn वापस नहीं आएगा क्योंकि उसे उसके पत से हटा दिया जाएगा इसलिए सब Glenn के लिए बहुत ही भावुक होते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि Glenn सबसे बढ़िया जनरल दा और अब Glenn यहाँ से निकल जाता है और जब वो प्लेन में होता है तो वो प्रेसिडेंट से वीडियो गॉल करता है और यहाँ उसे पता चलता है कि उसे उसके पत से हटा दिया गया है और यह सुनने के बाद Glenn बहुत ही दुखी होता है और समय ऐसे ही बितने लगता है और थोड़े दिनों के बाद हम Glenn को देखते हैं एक दुसरी नौकरी करते हुए और अब वो एक सिविलियन कंसल्टेंट बन चुका है तब ही दुसरी तरफ हम बॉब नाम के एक और जनरल को देखते हैं जिसे अब अमेरिकी सरकार ने उसे अफ़कानिस्तान भेजा है और हमें बॉब भी बहुत जादा जोश में नजार आता है और इसी के साथ ये फिल्म यही पर खत्म हो जाती है तो दोस्तों हमारी आज की वीडियो यही पर खत्म होती है और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें और सस्क्राइब करें और मिलते हैं अगले वीडियो में